बस की यात्रा लोगों ने सलाह दे कि समझदार आदमी इस शाम वाली बस से सफर नहीं करते क्या रास्ते में डाकू मिलते हैं? नहीं, बस डाकिन है बस को देखा तो श्रद्धा उमड पड़ी खूब वयो व्रिद्ध थी सदियों के अनुभव के निशान लिये हुई थी लोग इसलिए इससे सफर नहीं करना चाहते कि व्रिद्ध वस्ता में इसे कश्ठ होगा यह बस पूजा के योग्य थी उस पर सवार कैसे हुआ जा सकता है? बस कंपनी के एक हिस्सेदार भी उसी बस से जा रहे थे हमनी उनसे पूछा यह बस चलती भी है? वह बोला चलती क्यों नहीं है जी? अभी चलेगी? हमनी कहा वही तो हम देखना चाहते है अपने आप चलती है यहाँ? हाँ जी और कैसे चलेगी? गजब हो गया ऐसी बस अपने आप चलती है हम आगा पीछा करने लगे डॉक्टर मित्र ने कहा डरुमत चलो बस अनुभवी है नई नवेली बसों से ज्यादा विश्वस्नीय है हमी बेटों की तरह प्यार से गोद में लेकर चलेगी हम बैठ गए जो छोडने आए थे वे इस तरह देख रहे थे जैसे अंतिम विदा दे रहे हैं उनकी आखें कह रही थी आना जाना तो लगा ही रहता है आया है सो जाएगा राजा, रंग, फकीर आदनी को कूच करने के लिए निमित्त चाहिए इंजन सच मुझ स्टार्ट हो गया ऐसा जैसे सारी बस ही इंजन है और हम इंजन के भीतर बैठे हैं कांच बहुत कम बचे थे जो बचे थे उनसे हमें बचना था हम फोरण खिड़की से दूर सरक गए इंजन चल रहा था हमें लग रहा था कि हमारी सीट के नीचे इंजन है बस सच मुझ चल पड़ी और हमें लगा कि यह गांधी जी के आसहयोग और सविने अवज्या आंदोलनों के वक्त अवश्य जवान रही होगी उसी ट्रेनिंग मिल चुकी थी हर हिस्सा दूसरे से आसहयोग कर रहा था पूरी बस सविने अवज्या आंदोलन के दौर सी गुजर रही थी सीट का बॉडी से असहयोग चल रहा था कभी लगता सीट बॉडी को छोड़कर आगे निकल गई है कभी लगता सीट को छोड़कर बॉडी आगे भागी जा रही है आट-दस मील चलनी पर सारे भेदभाव मिट गए यह समझ में नहीं आता था कि सीट पर हम बेठे हैं या सीट हम पर बेठी है इका एक बस रुख गई मालुम हुआ कि पेट्रोल के टंकी में छेद हो गया है ड्राइवर ने बाल्ती में पेट्रोल निकाल कर उसे बगल में रखा और नली डाल कर इंजिन में भेजने लगा अब मैं उम्मीद कर रहा था कि थोड़ी देर बाद बस कंपनी के हिस्सेदार इंजिन को निकाल कर गोद में रख लेंगे और उसे नली से पेट्रोल पिलाएंगे जैसे मा बच्ची के मूँ में दूद की शीशी लगाती है बस की रफ्तार अब 15-20 मील हो गई थी मुझे उसकी किसी हिस्से पर फरोसा नहीं था ब्रेक फेल हो सकता है, स्टियरिंग तूट सकता है प्रकृती के द्रिश्य बहुत लुभावने थे दोनों तरफ हरे भरे पेड थे, जिन पर पक्षी बैठे थे मैं हर पेड को अपना दुश्मन समझ रहा था जो भी पेड आता, डर लगता कि इससे बस टकराएगी वह निकल जाता, तो दूसरे पेड का इंतजार करता जील दिखती, तो सोचता कि इसमें बस गोता लगा जाएगी एका एक फिर बस रुकी, ड्राइवर ने तरह तरह की तरकीबे की पर वह चली नहीं, सवेने अवग्या आंदुलन शुरू हो गया था कम्पनी के हिस्सेदार कह रहे थे बस तो फर्स क्लास है जी, यह तो इत्तिफाक की बात है क्षींड चांधनी में व्रिक्षों की चाया के नीचे वह बस बड़ी दैनी लग रही थी लगता जैसे कोई व्रिद्धा ठक कर बैट गई हो हमें ग्लानी हो रही थी कि बिचारी पर लद कर हम चले आ रहे हैं अगर इसका प्राणान्थ हो गया तो इस बियाबान में हमें इसकी अंतियश्टी करनी पड़ेगी हिस्सेदार साहब ने इंजन खोला और कुछ सुधारा बस आगे चली उसकी चाल और कम हो गई थी धीरे धीरे व्रिद्धा की आँखों की जोती जाने लगी चांदनी में रास्ता टटोल कर वहां रेंग रही थी आगे या पीछे से कोई गाड़ी आती दिखती तो वहां एकदम किनारे खड़ी हो जाती और कहती निकल जाओ बेटी अपनी तो वहां उम्र ही नहीं रही एक पुलिया के उपर पहुचे ही थे कि एक टायर फिस से करके बैठ गया वह बहुत सोड से हिलकर थम गई अगर स्पीट में होती तो उचल कर नाली में गिर जाती मैंने उस कंपनी के हिस्सेदार की तरफ पहली बार श्रद्धा भाव से देखा वह टायरों की हालत जानते हैं फिर भी जान हथेली पर लेकर इसी बस से सफर कर रहे हैं उचसर की ऐसी भावना दुरलब है सोचा इस आदमी के साहस और बलिदान की भावना का सही उप्योग नहीं हो रहा है इसे तो किसी क्रांतिकारी आंदुलन का नेता होना चाहिए अगर बस नाले में गिर पड़ती और हम सब मर जाते तो देवता बाहे पसारे उसका इंतजार करते कहते वह महान आदमी आ रहा है जिसने एक टायर के लिए प्राण दे दिये मर गया पर टायर नहीं बदला दूसरा घिसा टायर लगा कर बस फिर चली अब हमने वक्त पर पन्ना पहुँचने की उम्मीद छोड़ दी थी लगता था जिन्दगी इसी बस में गुजरनी है और इससे सीधे उस लोग को प्रयाण कर जाना है इस प्रित्वी पर उसकी कोई मन्जिल नहीं है हमारी बेताबी तनाव खत्म हो गये हम बड़े इत्मिनान से घर की तरह बैठ गये चिन्ता जाती रही हसी मजा चालू हो गया